तो हेलो दोस्तों, Matel Mechanical यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो हर हर महादेव, जय माता जी मित्रों। तो गाइस आज का इस वीडियो में ये बात करने वाला हूँ, मेरे पास आई है Hero Pleasure और आज का इस वीडियो में उसकी क्रैंक कैसे फिटिंग करते हैं। तो गाइस आज का इस वीडियो में मैंने एंड तक आपको बनने रहना है। तो गाइस देखिए crenk fitting के बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो गाइस देखिए ये है उसकी क्रैंकेस कवर यानी कि ऑयल चैम्बर और देखिए ये है उसकी क्रैंक। तो गाइस देखिए क्रैंक को मैंने पूरी बैलेंस करवा दी है। देखिए खरात वाला पास जाके देखिए पूरी उसकी जो दो बेरिंग है, देखिए ये उसकी जो दो बेरिंग भी चेंज करवा दी है उसका, और कनेक्टिंग राड भी मैंने न्यू डलवा दिया है। और देखिए ये उसकी बेरिंग भी मैंने चेंज करवा दी है। तो जब आप पूरा इंजन बनवाते हो तो उसकी जो उसकी जो क्रैंक है वो आपको पूरी बैलेंस करवानी पड़ेगी, क्योंकि अगर आपने ये बैलेंस नहीं करवाया तो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। और देखिए इस कनेक्टिंग रॉड में साउंड आएगा। तो देखिए ये है Hero Pleasure क्रैंक और इस क्रैंक को किस तरह फिटिंग किया जाता है। तो गाइस देखिए आज का इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, तो मेरा वीडियो में आपको एंड तक बनने रहना है। तो सबसे पहले देखिए आपको मैं दिखाऊंगा उसका जो क्रैंकेस कवर है। देखिए ये उसका क्रैंकेस कवर है और ये ऑयल सील को आपको चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि अब अगर ये ऑयल चेंज सील चेंज नहीं किया तो ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम जब आता है तो पूरा इंजन ओपन करना पड़ेगा फिर से आपको। तो गाइज ऐसी गलती मत करना, जब आप ये इंजन का काम करवाओगे तब ये ये उसका जो ऑयल सील है वो आपको जेन्युइन कंपनी का डलवा देना चाहिए, क्योंकि ये अंदर की तरफ फिट होता है। तो गाइस इस सील को मैं स्पेस कच की मदद से वो बाहर निकाल देता हूँ। तो गाइस देखिए इस सील को मैं चेंज कर देता हूँ और पूरा इंजन में फुल फिटिंग बनाने वाला हूँ। तो सबसे पहले उसकी crenk fitting करने वाला हूँ, उसकी क्रैंक किस तरह फिटिंग किया जाता है और इसमें तरीका कौन सा है फिटिंग करने का। तो देखिए ये उसका ऑयल सील है, तो ऑयल सील मैंने निकाल दिया है। उसके बाद मैं न्यू ऑयल सील डलवाऊंगा। तो गाइस देखिए ये मैं न्यू ऑयल सील डलवा देता हूँ, क्योंकि ये पायोनियर कंपनी का ऑयल सील है। तो गाइस इस ऑयल सील को आपको अच्छे से फिटिंग कर देना चाहिए, क्योंकि अगर ये ऑयल सील आपने नहीं लगाया तो ऑयल सील लीकेज का प्रॉब्लम आ सकता है। और जब ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम आए तो गाइस ये आपको पूरा इंजन ओपन करना पड़ेगा, इसीलिए ये ऑयल सील को ज़रूर लगाना मत भूलना। तो देखिए इस तरह ऑयल सील को अंदर से फिटिंग किया जा सकता है। तो गाइस देखिए ये ऑयल सील मैंने लगा दिया है।
तो ऑयल सील लगाने के बाद गाइस देखिए मैं आपको लगाऊंगा सबसे पहले उसकी क्रैंक। तो गाइस देखिए चलो स्टार्ट करते हैं क्रैंक को कौन सा शेडा लगाना है सबसे पहले, तो आपको मैं दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए ये वाला भाग नहीं, सबसे पहले ये वाला भाग आपको यहाँ पे अटैच कर देना है। तो देखिए क्रैंक को इस तरह पकड़कर उसका जो कनेक्टिंग राड है वो आगे की तरह ले जाना है। देखिए इस तरह पकड़ के उसका ग्रू में अच्छे से फिटिंग कर देना चाहिए, क्योंकि उसका ग्रू में आराम से वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो इसमें क्रैंक लगाने के सही तरीका यही है और आराम से उसका ग्रू में इंस्टॉल हो जाएगा। और देखिए इस तरह घुमा के भी चेक कर लेना चाहिए, कहीं जाम तो नहीं हो रही है उसकी क्रैंक, वो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद गाइस देखिए उसकी जो चैम्बर है सामने वाली, उसमें आपको सॉल्यूशन ट्यूब लगा देना चाहिए, क्योंकि अगर आपने ये सॉल्यूशन ट्यूब नहीं लगाया तो ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम आ सकता है। और उसका सामने वाला जो क्रैंक केस कवर है गाइस, इसमें भी आपको लगा देना है, क्योंकि ये इंजन आपको बार-बार ओपन नहीं किया जा सकता, इसलिए उसमें पूरा सॉल्यूशन ट्यूब आपको लगा देना चाहिए, क्योंकि ऑयल लीकेज का कोई प्रॉब्लम ना आए। तो गाइस देखिए सॉल्यूशन ट्यूब लगाने के बाद उसका सामने वाला क्रैंककेस कवर है, देखिए ये उसका सामने वाला क्रैंककेस कवर है, इसको इस तरह पकड़ कर देखिए बिल्कुल आसान से देखिए इस तरह उसका ग्रू में आराम से इंस्टॉल कर देना है। और हैमर की वजह से हल्का सा फटका लगाकर उसका ग्रू में आपको इंस्टॉल कर देना है और इसका क्रैंक को आपको घुमा के भी चेक कर लेना चाहिए। उसके बाद देखिए हैमर की वजह से हल्का सा फटका आपको लगाना है। उसके बाद आपको जो टेन एम एम के बोल्ट है, देखिए सबसे पहले लंबा वाला बोल्ट देखिए, ये बोल्ट को इस तरह सबसे लंबा जो बोल्ट है देखिए गाइस, इसको बोल्ट को मैं अटैच कर देता हूँ। तो जो पूरा टेन एम एम का जो बोल्ट है गाइस, वो मैं उसकी जगह में इंस्टॉल कर देता हूँ। उसके बाद टेन एम एम का टी पाना लेकर पूरा बोल्ट में फिटिंग कर देता हूँ। तो गाइस देखिए Hero Pleasure में crenk fitting करने का तरीका यही है और इस तरह क्रैंक को फिटिंग किया जा सकता है। तो जब गाइस पूरा इंजन ओपन कर, करने के बाद उसका जो क्रैंककेस कवर है वो क्लीनिंग करने के बाद उसकी जो क्रैंक है वो खरात वाला पास। तो गाइस देखिए टेन एम एम का जो बोल्ट है वो मैं अच्छे से फिटिंग कर देता हूँ और जो पूरा टेन एम एम का जो बोल्ट था वो मैंने फिटिंग कर दिया है। और फिटिंग करने के बाद गाइस उसका जो स्टैंड है वो मैं स्टैंड पे खड़ा कर दूंगा, क्योंकि मुझे काम करने में कोई दिक्कत ना हो, वो काम करने में आसानी से काम होगा, इसलिए उसका जो स्टैंड है वो स्टैंड पर खड़ा कर देता हूँ। तो गाइस देखिए ये उसकी जो क्रैंक है वो क्रैंक को इस तरह फिटिंग किया जा सकता है और बिल्कुल आसान तरीका है Hero Pleasure में crenk fitting करने का। जब आप उसका फुल फिटिंग इंजन बनाओगे तो उसमें उसका जो क्रैंककेस कवर है वो क्लीन करके बिल्कुल आसान तरीके से इस ट्रिक से आप काम करोगे तो आप में कोई दिक्कत नहीं होगी और आराम से उसकी क्रैंक आप फिट कर सकते हो। और इस तरह पूरा जो बोल्ट है वो आपने जहाँ से ओपन करा कर दिया था वहाँ आपको इंस्टॉल कर देना है। तो देखिए इस तरीके से वो फिटिंग किया जा सकता है। तो देखिए ये जो टेन एम एम के बोल्ट है मैंने पूरा फिटिंग कर दिया है। तो गाइस देखिए अब मैं देखिए ये उसका मेन स्टैंड है जहाँ सारा सारी गाड़ी वहाँ पे खड़ी होती है, तो वो मेन स्टैंड में लगा देता हूँ। तो गाइस देखिए पूरा क्रैंक का वीडियो मैंने बनाया था, वो फुल वो मैं आपको दिखा दिया है। इस तरीके से crenk fitting किया जा सकता है। तो देखिए इसका जो स्टैंड है उसमें उसकी पिन भी मैंने लगा दी है। तो गाइस हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ऐसे सारे टू व्हीलर के लगते रिलेटेड वीडियो हम बनाएंगे।